गोड बारिंग इस्टूनेंट गेसेस स्टेट में हम बात करेंगे गेसेस के कुछ पर्टिकुलर प्रपर्टीज और कुछ लॉज हम देखेंगे जो की गेसेस को अच्छे से एक्स्प्लेन करते हैं देखो जब हमने डिफ्रेंशियेशन देखा solid liquid or gas के बीच में तो हमने देखा कि solid or liquid में जो intermolecular force of attraction होता है उसका value as compared to gases higher होता है जबकि gases में intermolecular force of attraction negligible मान सकते हो, होता ही नहीं है almost बहुत ही कम होता है क्योंकि उनके जो molecules हैं उनके बीच में बहुत जादा gap होता है molecules बहुत दूर-दूर होता है या particles अगर आप कहो तो gases में तो gases की जो property उन्हें highly compressible बनाती है means के you can compress gases as compared to liquid and solid उसके बाद अगर आप देखो तो volume और जो shape है gas का वो fix नहीं होता है gas occupy कर लेती है आप उसे जिस भी container में डालोगी उसी का shape उसका volume occupy करेगा ठीक है उसके अलावा हां जो density है वह बहुत बहुत कम होती है too much lower than compared to solid or liquid यह सारी properties हमने देखी थी ठीक है gases को explain करने के लिए अब properties तो हो गई जब आप बात करते हो science की तो वहां कुछ laws होते हैं जो प्रूफ करते हैं कि एक्चल में यह चीज आपने जो statement दिया है वह सही है particular ठीक है तो उसके लिए कुछ laws आए ठीक है उन laws ने particular 4 और 5 law है जिन law ने हमें प्रूफ कर दिया कि एक्चल में यह प्रोपर्टी होती है ठीक है इन law ने क्या किया कि गेस को आप एक तो pressure के थूँ रिप्रेजर कर सकते हो कि हाँ गेस पर प्रेशर लगता है तो कि वाल्यूम के थूँ आप उने explain कर सकते हो कि हाँ इसका वाल्यूम इतिना है और बूसरी चीज होती है temperature के temperature कर आइस करने पर गेस पर क्या effect पड़ता है तो यह तीन फैक्टर है जो गेस को बहुत अच्छे से explain करते हैं ठीक है प्रेशर तेम्परेशर और वॉल्यूम ठीक है आप कुछ पर्टिकुलर लॉज आए जो कि इनी फीचर पर बैस थे हर एक लॉज में हुआ कि एक फैक्टर जो था तीनों से एक फैक्टर को कॉंस्टें रखा गया जबकि जो बच्चे वे दो फैक्टर थे उनके बीच में रिलेशन देखा गया जिसे मालो तेम्परेशर को कॉंस्टेंट करके अप प्रेशर और वॉल्यूम की बीच में रिलेशन देखो तो क्या होगा प्रेशर बढाने पर वॉल्यूम क्या होता ह तो इसी डिरेशन में हमारा जो फिर्स स्टेट के लिए बॉयल्स लो है ठीक है बॉयल्स नाम के साइंटिस्ट है जिन्हों ने इस लोग को प्रूफ किया था अर्लियार 16th century में 1662 में बॉयल्स लोग क्या था है देखू गो अब तैसे भी रिपर्शंट कर सकते हो प्रेशर बॉयम्यू रिलेशन किस-किस बीछ में रिलेशन देता है प्रेशर घण वॉयम्यू में बीच में यानी यहां यहांबर कौं सा note क कौंश्टेरकिंळगा थीक है यानि जो गेस प्रेशर लगा रही है वो inversely proportional है इसके volume के अगर जादा लगा रही है तो volume कम हो जाएगा pressure अगर गेस कम exert कर रही है तो volume क्या होगा increase हो जाएगा तो हम क्या सकते हैं pressure जो है वो inversely proportional है volume के या directly proportion 1 upon b इस तरह लिख सकते हो इसे अब आप इस proportionality relation को हटाओगे और equation बनाना चाहते हो आप इसे convert करना चाहते है equation में तो आपको हैं पर constant लगाना होगा वो constant हमने k लिया तो p is equals to the k into 1 upon b इस तरह से लिख सकते हैं या आप चाहो तो इसे ऐसे भी आप इसे अपने daily life से भी example लेकर देख सकते हो कि pressure अगर जैसे बढ़ाओगे किसी चीज को अब दबाओगे compress करोगे gas के case में तो pressure volume जो volume in gas का वो कम हो जाएगा जैकि molecule पास-बस आने लगे जब कि जैसे आपने pressure release किया pressure को कम कर दिया आपने तो molecules किया होंगे दूर-दूर भाग लागेंगे नेचर यसी है ना ठीक इंटर-molecular force of attraction कम होता है gases में तो अब दूर-दूर भागेंगे तो यह ने उनका volume क्या होगा बढ़ जाएगा यह चीज अमें समझ में आती है चीके आप चाहो तो यहां से अगर V का value find out करना चाहते हो यह के P का value find out करना चाहते हो तो आप क्या करोगे कि अगर आपको volume find out करना है किसी particular case का तो आप K upon P कर सकते हो यह P find out करना है तो K upon V कर सकते हो किया है कि मात्यूद में सब्सके सब्सकेशन है दो इस दोगैता न करेंगा है जान हो जी q previous दूद करना चाहते हो वहां करना ही के बीच में 1 up on V और के की बीच में देखो है डिरेक रिलेशन स्ट्रेट लाइन वाले रिलेशन से प्रेशर वन अपूंवी की तो क्या घचल ले का हे यहां सी चीज़ तो यहां से प्रेशर बढ़ेगा तो वन अपन वी जो इन्वर्स है वाल्यूम का वो भी इंक्रीज होगा यह चीज समझ में आती है तो यहां से प्रह्स के बाद एक्चल इसको अगर आप ग्राफ को रिप्रेजेंट करना चाहते हो क्योंकि कॉंकि इस फ्रत नियुक्त टेशर पर आपने लिया है तो मॉर्स पर आपने ग्राफ लिए स्टेंट वन अपन वी बीच मिले आपको तो इसके बाद आपने अपने ग तो इस graph को हम नाम देते है isotherm ok graph plotted at constant temperature इसलिए यह isotherm इन्य आपको show करना था कि constant temperature पर pressure 1 upon V के बीच में रिलेशन होता है तो आपने तो तीन temperature पर आपने इसे plot ki और इसे isotherm बीया ठीके अब यह छीज आपको बताने है यहाँ पर T1 की value higher है या T2 की या T3 की किस की value किस से कम है एक चीज ध्यान में रखो T3 जो temperature डिया है जिस पर हमें जादा volume वाला मिल रहा है वहाँ पर क्या होगा T3 का value higher होगा क्योंकि temperature बढ़ाने पर क्या होगा बात सोचो आप temperature आप बढ़ाओगे तो volume क्या होगा molecules दूर दूर जाएंगे ने temperature होगा उनके बीच का bond release होगा और molecules दूर दूर जाएंगे तो यह नहीं volume increase होता है तो it means हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ज्यादा volume वाला graph जो हो हाइर temperature पर मिल रहा है यह lower temperature और T1 उससे lower temperature क्योंकि volume आपर हमें कम देखने को मिल रहा है यह चीज़ क्लियर होती है तो हम बता सकते हैं कि T3 is greater than T2 and T2 is greater than T1 यह relation भी आपको ध्यान में रखना है पी और वी की बीच में तो था ही relation बट टेंपरेचर से भी हमनों उस relation को जोड़ा है okay clear होती है चीज़ तो इस तरह से हम देखते हैं कि boils लोए boils नहीं हमें explain किया कि आप relation देख सकते हो आप gases पर यह अप्लिकेबल होते है तो यह boils लो है इसकी थोड़ीचे डीटेल ओवर देखते हम स्विडेंट अगर एक से जादा प्रेशर गेस का दिया हुआ है या वॉल्यूम आपका इंक्रीज होकर बता रहा है तो तब आप कैसे relation निकालोगे उस गेस के लिए boils लोग्या काई दो की अगरेगा है तो देखो हम मान सकते हैं एक फिक्समांट ओफ गेस का मांट जो है वह फिक्स इसमें आपने चेंज नहीं किया है एक प्रेशर क्या है उस गिज़िश का पीव है तो वाल्यूम आप मान सकते हो कि वीवन होगा जी कि रिलेशन जो भी वाद में बड़ेगा और next function volume becomes V2 उसी गेस का volume जब अपने प्रेशर को कम किया तो volume क्या हो गया V2 हो गया अप्रेशर अपने छेडा ना पहले P1 था अपने कम किया अप तो प्रेशर क्या हो गया P2 हो गया अब क्या relation निकालो कि कैसे आप बॉल इसलो को प्रूफ करोगे जब आपको दो वॉल्म और दो प्रेशर दी होए तो देखो बॉल नो क्या किया था है P1 V1 एकवस्ट थुदे के यह होता था तो यहा पर P1 V1 is equal to the P2 V2 इसके बाद P1 P2 और is equal to the V2 upon V1 यहां से निकाल सकते हो P1 P2 is equals to the V2 upon V1 इस तरह से आप relation निकालते हो तो यह जो आपके relation निकल कर आया है P1 P2 और V1 V2 के बीच में यह relation generally हमारे जो numericals दिये जाते हैं उनमें काफी helpful होता है यह जीज आपको धियान में रखना है यह 4 value दी होई है 2 pressure की और 2 volume की तो इन 4 में से 3 तो आपको given होते हैं कोई 1 point आपको given नहीं होता है मानलो V1 given नहीं है मानलो V2 given नहीं है मैं भी P2 की value नहीं दी तो वो आपको find out करनी होती है तो आप इस relation के through इस equation के through find out कर सकते हो तो अब यह चीज है में रखना है कि अगर एक case के लिए दो प्रेशर दो वॉल्यम दिया हुए तो P1 P2 equals to the V2 upon V1 जी हमने बाइल से प्रूफ किया है उसके बाद देखो अब आप density से relation निकालो को प्रेशन होते हैं अब्येसिटी भी दे दी जाती इ deepest कुछ करवाता है तो देखोम यह हो तिक टव इन सिर्फ अब यहां प Vit got aspects up on volume गचालता है यूंकि density भी हमें नहीं दी, boils लोने, mass भी हमें नहीं दी, हमें volume दी आ है, boils लोने, जी कि volume find out करना सिखाया है, तो उस volume का value हम यहाँ पर रखेंगे, तो सबसे पहले देखो, हम volume केसे find out करते हैं, केसे find out करते हैं boils के according, k upon p, ठीके, constant में आप pressure से divide कर दो, या pressure अगर find out करना है, तो constant को volume से divide कर दो, तो volume का यह जो value, boils के according को हम यहाँ, इस equation में बूट करेंगे, तो density का value आजाएगा, k upon p, इस तरह से, तो हम कैसकते हैं, कि constant temperature, temperature constant ही जल रहा है, तो आपको जैसे जैसे आप pressure increase करोगे, density बढ़ती जैसे pressure कम किया, आपने release किया, density कम होती जाएगी, particular gas की, यही relation हमें प्रूफ करना था, यह हमने boils low के according इसको भी प्रूफ कर दिया है, तो boil low हमारा complete होता है, boil low में आपको धिहान में रखना है, temperature constant रखना है, relation कि इसके बीच में देखना है, pressure और volume के बीच में, तो इस तरह से boil low को हमने प्रूफ किया, अब हम आगे चलते हैं, चार्स low की study हम करेंगे, boil low के बाद हम बात कर लेते हैं, चार्स low की, चेकिए, boil ने temperature को fix किया था, pressure और volume की बीच में relation दिया था, चार्स ने क्या किया है, temperature of volume की बीच में relation दिया, यानि इसने pressure को constant रखा है, अब आप खुद idea लगाओ, कि pressure अपने नहीं चेड़ा, pressure constant रखा, तो temperature of volume की बीच में क्या relation होगा, जैसे जैसे आप temperature दोगे, चेकिए, तो gas के molecules क्या होगे, expand होगे, दूर-दूर फैल जाएंगे, तो मिन इसके volume क्या होगा, increase हो जाएगा, चेकिए, तो direct relation है, temperature, और, sorry, temperature of volume की बीच में, चेकिए, तो at constant pressure आप लिख सकते हो, the volume of, a fixed amount of gas, gas का amount fix है, okay, is directly proportional to the pressure, sorry, directly proportional to the temperature, ठीकिए, pressure तो हमने constant ही रखा है, तो हम लिख सकते है, V is directly proportional to the temperature, temperature कम करने पर, molecules settle down होगे, यानि volume कम होगा, temperature बाने पर, molecules दूर-दूर फैलेंगे, यानि की volume increase होगा, direct relation है, V is equals to the kT, ऐसे भी लिख सकते हो, अब इसे graph के थूर प्लोट करोगे आप, तो direct relation है, straight line हमें मिल रही है, कि temperature बढ़ाने पर volume भी बढ़ रहा है, और हमारा जो pressure है, वो fixed है, एक बार हमने एक pressure दिया, P1, उस पर हमने graph देखा, तो हमें straight line मिली, temperature और volume के बीच में, फिर आपने P2 प्रेशर पर देखा, P3 पर देखा, तो भी हमें straight line मिली, तो देखो यह चीज़ ध्यान में रखो, कि आपने pressure को constant करके temperature और volume के बीच में graph प्लोट किया है, तो इस graph को आप नाम दोगे ISO bar, ठीकि, अब मुझे एक fact यहां बताओ, यहां P1, P2, P3, 3 different pressure पर आपने graph प्लोट किया है, आप बता सकते हो कि इसको देख करके P1 की value higher है, या P2 की या P3 की, किसकी value lower है, एक बार यह चीज़ explain करो, आप इसे relate करो pressure को volume के साथ relate करो, आपने किया है pressure और volume को relate, temperature को कम रख के boil slow में, क्या होता है relation, कि volume कब बढ़ता है, आप देखो volume कब बढ़ता है, जब pressure कम होता है, यह जादा होता है, volume कब बढ़ेगा, जब आपका pressure कम होगा, समझ भारी रही चीज़, pressure कम करने पर volume बढ़ता है, यह उने boil slow से सीखा है, ठीके, तो वो relation हमारे यहां काम आएगा, इस चीज़ को पता लगाने में, कि हमारा P1 higher था, P2 higher था, या P3 की value higher थी, तो देखो, volume increase हो रहा है, Y-axis पर, ओके, और यह pressure, यहाँ पर आपको ज़ादा नहज़र आएगा volume के साथ, volume बड़ा, यहाँ पर ज़ादा volume है, इट मींस कि यह pressure जो P3 है, वो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, तब ही तो volume कै था, यहाँ पर higher था, समझ भाई यह चीज, फिर volume कम हुआ, Y-axis पर, यह volume इस point पर कम हो रहा है, P2 वाले point पर, तो हम कह सकते हैं, कि यह pressure higher हो गया था, यह चीज समझ में है, फिर P1 पर गए, तो हमने देखा, volume और कम हो गया, volume का value, Y-axis पर अगर देखा जाए, तो और कम हो गया यहाँ पर, यहीचीज से हो रही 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 है, यह पर volume कम हो, मेंज कि प्रेशर क्या हो गया, बढ़ गया, जी कि वॉल्यूम कम होना है, प्रेशर का बढ़ना, अकोर्डिक तो बॉयल स्लो, तो हम कह सकते हैं, कि यहाँ पर किसकी value higher है, P1 is greater than P2 and P2 is greater than P3, यानि सिब से जादा value P1 की है, यानि जब हमने P1 प्रेशर पर जब हमने यह जो टेमप्रेशर और वॉल्यूम की बिच में ग्राफ लिया था, उसकी value higher है, फिर हमने P2 में कम किया, P3 में और कम किया, यह ज़िए समझ में आती है, अब थर्ड लो हम देख लेते हैं, गे लूज एक लो, पहले लोने temperature को constant रखा, दूसरे लोने pressure को constant रखा, अब नमबर आता है, वॉल्यूम का, अब वॉल्यूम का constant रहेगा, और relation किस किस के बिच में होगा, pressure and temperature के बिच में, बताओ मुझे, temperature rise करोगे तो pressure क्या होगा, pressure increase होगा, क्यों, क्योंकि gases क्या होगी, उपर की तरफ उठेंगी, ठीके, और उपर जाकर, क्या करेंगी, नीचे pressure बढ़ाएंगी, समझे महारी ने चीज, कि molecules जो हैं, गेस के, temperature rise करने पर, molecules उपर की तरफ उठेंगे, ऊपर उठकर, नीचे जो molecules होगे, उपर प्रेशर इंक्रीज करेंगे, अगर सेटल दाउन होगे, तो प्रेशर बढ़ा ही नहीं पाएंगे, यह चीज क्लियर होती है, तो हम कह सकते हैं, कि at constant volume, प्रेशर ओफ फिक्स्ट अमांट उफ गेस, is directly proportional to the temperature, आप प्रेशर कुकिंग का भी एक्जामबल यह दे सकते हो, जिसे जिसे आप प्रेशर कुकर में तेम्परेशर अराइज होता है, आपका प्रेशर कुकर में प्रेशर इंक्रीज होता है, तो आपके प्रेशर कुकर में प्रेशर आपका बढ़ रहा है, और आजसे आपका food की होता है, cook हो जाता है, यह चीज हमें समझ में हाती है, pressure cooker का example हम यह ले सकते है, temperature बढ़ाने पर pressure बढ़ता है, और हमारा खाना त़ियार हो जाता है, जब कि आपने गेस्ट लो किया, तो यह नहीं temperature कम किया, अपने, इसके pressure भी कम होगा, और खाना बनने मे किते इस graph को, okay, तो इस तरह से हम देख सकते हैं, यह V1 पर लिया, V2 पर लिया, V3 पर लिया, अब आप खुद का दिमाग लगा और बताओ की, V1 की value higher होगी, V2 की higher होगी, अब V3 की higher होगी, बताएंगी, pressure और volume की बीच में, आप relation देख लो, pressure और volume की बीच में, रिलेशन को और volume कम हो रहा है, sorry, हाँ, pressure यहाँ पर ज्यादा है, it means pressure ज्यादा, it means की volume क्या था, कम हो जाता है, according to the boil slow, यह ही कहता है न, boil, ठीके, तो यह चीज हम यहाँ देख सकते हैं, temperature को हम नहीं चेड रहें, इस चीज को पता लगाने के लिए, की volume V1, V2, V3 में क्या relation है, कोन higher है, को lower है, lower है, ठीके, तो pressure higher, it means क्या मतलब हुआ, pressure higher, यानि की volume क्या था, कम था, फिर आप यहाँ आए, V1 वाले pressure पर, यहाँ देखो, pressure का point कम हो गया, y axis पर pressure कम है, pressure कम, it means कि volume क्या हुआ, बढ़ गया, higher हो गया, तो हम कह सकते हैं, कि यहाँ पर V1 is greater than V2, and V2 is greater than V3, यह चीज हम में, धियान में रखनी है, boil losses से relate करना है, I hope यह laws आपके clear हुए होंगे, ठीके, boil low, charged low और, gay lose एक low, ठीके, इसके बाद हम, एक low और देख लेते हैं, Avogadro low, इसको देख लो आप एक बार, फोर्थ लो देख लेते हैं, Avogadro low, देखो, Avogadro low जो है, वो relation देता है, हमने pressure constant करके देख लिया, temperature constant करके देख लिया, volume constant करके देख लिया, अब हम किसके बीच में रिलेशन निकालेंगे, अब हम रिलेशन निकालने माले है, volume और amount of gas के बीच में, ठीके, कि volume increase होने पर amount of gas increase होता है, amount of gas increase होने पर volume increase होता है, या decrease होता है, वो relation देखेंगे, हम, देखो, Avogadro low, equal volume of all gases, कुछ gases लिए जिनके volume equal थे, मालो, 1 liter, 1 liter, 1 liter, equal volume of all gases, under the same condition of pressure and temperature, temperature and pressure की condition, same लिए पर्टिकुलर एक गेस के लिए इतनाई pressure था, इतनाई temperature था, same condition लिए और volume के लिए, उनके equal लिए, contents, क्या contain करते हुँ हो gases, equal number of molecules, यानि उनमें molecules को जो number है, वो भी equal होगा, यानि जो amount है molecules का, वो equal होगा, और आप जानते हो number of molecules, या amount को represent करते हैं, मोल से, तो हम कह सकते हैं, की volume is directly proportional to the N, N के आई है, आप पर number of moles, तो देखो, जब volume में equal था, तो number of moles, यानि की amount of gas भी equal था, फिर volume आप कम करोगे, तो amount of gas, उसके according कम होगा, या बढ़ा होगे, तो उसके according बढ़ता है, यह चीज़ समझ भाती है, ठीक है, तो V, V is equal to the K, N, के यहाँ पर हमारा proportionality constant है, तो इस तरह से हम अबगेद्रों लो को देखते हैं, यह laws आपको ध्यान में रखने हैं, इन ही laws पर best questions, generally, इन ही medicals हम से पूछे जाते हैं, और एक बहुत अच्छा सा benefit है, कि इन चारों लोग को धेखकर हमें एक ideal gas low दिया जाएगा, जो इन चारों लोगेद्रों का combination होगा, उस ideal gas low को हम ideal gases पर ही apply कर सकते हैं, जो gases ideal होती है, यह इन चारों लोगेद्रों को follow करती ह तो वो ideal gas केलाती है, और जो follow नहीं करती है, वो gas ideal gas नहीं होती है, तो उन ideal conditions को हम देखेंगे, इन तीनों चारों लोग को मिला कर जो ideal gas low दिया गया है, उसका हम discussion करेंगे next video में, तब तक आप इने non-down करो, thanks for watching.